पिछले एक साल से जादर समय से एक्टरस कंगना रोनाउट और रितिक रोशन के बीच आरोप प्रत्यारोप क्या दोच चल रहा है हाला कि रितिक जादर तर इस मुझे पर खामोश रहे हैं लेकि कंगना रोनाउट और उनकी बेहन रंगोली चंडे लगाता रितिप पर हमला करती रहती है हाली में रंगोली ने ट्वीट कर ये आरोप लगाया था कि रितिक की बेहन सुनैना ने जो कुछ भी कहा उसके लिए कंगनारोनाउट से फोन पर उन्होंने माफी मागी थी अब इस कहानी में एक और ट्विस्ट आ गया है रंगोली ने इन आरोपों के बाद सुनैना का एक हालिया ट्वीट सामने आया जिसमें वेबिना लाग लपे कंगना का सपोर्ट करती नजर आ रही है रंगोली ने ट्वीट कर बताया कि दितिक की बेहन सुनैना एक मुस्लिम यूवक से प्रेम करती है और उनके परिवार को ये रिष्टा मनजूर नहीं है इस सब्मन से नराज परिवा सुनैना के साथ मार पीट करता है रंगोली ने अपने ट्वीटर पर ये दावा किया है कि दितिक रोशन की फैमिली सुनैना को टॉर्चर करती है और सुनैना इस मामले में कंगना से मदद मांग रही है पिछले हफते एक महिला पूलिस कर्मी ने उन्हें थपड मारा उनके पिता ने भी उन्हें मारा और उनका भाई उन्हें बंद करके रखना चाहता है रंगोली ने आगे लेखा मुझे डर है कि उनका खतरनाक परिवार उन्हें नुकसान पहुचा सकता है हमने इस बात को सारवसनिक इसलिए किया क्योंकि सुनैना हमेशा कंगना को कॉल करके रोती रहती है कंगना को नहीं पता कि उनकी मदद कैसे करें इसलिए मैंने सुनैना का नंबर ब्लॉक कर दिया है लेकिन हमें उनकी सेफटी की चिंता है मुझे उमीद है इससे रोशन फ्रामली को डर लगेगा और वे अपनी हरकते रोक देंगे आज के लिए बस इतना ही आप देखते रहिए असलेंडे टेम में